Pakistan सरकार सवालों के कटघरे में आ गई है। Pakistan ने अपने जॉइंट प्रेस स्टेटमेंट में दावा किया कि ईरानी राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी ने Kashmir के मुद्दे पर Pakistan के रुख का समर्थन किया है, लेकिन चंद घंटों में ही Pakistan के इस झूठ का पर्दाफाश हो गया।
कि आपको पता है ईरान वो मुल्क है जो हमेशा Kashmir का जिक्र करता रहा है, हमेशा Kashmir का जिक्र। जो आयतुल्लाह खामनाई हैं वो हमेशा Kashmir का जिक्र करते हैं, हमेशा। ईरान नहीं डिस्कस कर रहा, ठीक है जी, iran ne Kashmir का मेंशन नहीं किया।
तो ये ईरान को पापा पापा कह के ईरान के पीछे पड़े हुए हैं। तो पाकिस्तानियों को यह कहना चाहता हूं बेटा, जिनको तुम पापा कहते हो ना, वो हमें पापा कहते हैं।
दरअसल सच्चाई यह है कि मीडिया के साथ अपनी बातचीत के दौरान रईसी ने एक बार भी Kashmir का नाम नहीं लिया। Pakistan के इस झूठ का खुलासा खुद कई वरिष्ठ पाकिस्तानी पत्रकारों ने किया है।
उन्हें शायद पता नहीं है कि गलतफहमी जो होती है कि पता नहीं वो बार बार झूठ का मंजन बेचेंगे और जो बात वो मुंह से निकालेंगे पाकिस्तानी अवाम शायद आंखें बंद करके उस पर मीनोन यकीन कर लेगी। ऐसा नहीं हो सकता, इम्पॉसिबल है। ये वक्त बदल चुका है, लोग बहुत ज़्यादा बाशऊर हो चुके हैं। और
ये वही यूएस है जो कि क्लैरिटी के साथ Pakistan को 71 वॉर में सब कुछ देने को तैयार था, पैसे से लेकर आर्म से लेकर एमुनिशन से लेकर, और यूएन में उल्टा इंडिया के अगेंस्ट उस समय खड़ा था। ये वही यूक्रेन है, ये वही यूक्रेन है जिसको हमने एड तक दे दी, जिसने हमें यूएन में बोला कि नहीं इंडिया का हम सपोर्ट नहीं करते, बट फिर भी we are the same people. ये वही टर्की है जो हमारे खिलाफ दसियों बार बोलता है, लेकिन वो पहला जहाज जब उनके यहाँ भूकंप आया तो वो इंडिया से लैंड हुआ था।
पाकिस्तानी कौम ऐसी है कि इसको बात बात पे दौरे आते हैं। अभी सऊदी अरब वाले आए थे, इनको बड़े सारे दौरे आए थे बीच में कि अब तो शहद की नहरें बहेंगी और दूध की नहरें, पता नहीं क्यों दूध और शहद का क्या कॉम्बिनेशन है, I don't know. I
वो कहते हैं कि हमें ना मुश्किल में डालें और आप इंडिया से अपने ताल्लुकात ठीक करें, क्योंकि Pakistan के जितने भी दोस्त हैं, वो सऊदी अरब हो, वो ईरान हो, सारे के सारे एक ही चीज़ है कि उनके इंडिया से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं।
तो हम हुए तुम्हारे बड़े पापा, समझे?
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी Pakistan पहुंचे हुए हैं। विजिट के पहले दिन मंडे को प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ Kashmir मुद्दा उठाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी ने इसको विफल कर दिया। ईरान से भी Pakistan को Kashmir मुद्दे पर कुछ हाथ नहीं आया। इससे पहले Pakistan सऊदी अरेबिया भी Kashmir का मुद्दा उठाने की कोशिश की थी। सऊदी के प्रिंस एमबीएस ने Pakistan को Kashmir पे सपोर्ट को सीधा मना कर दिया। उल्टा Kashmir मामले में सऊदी ने Bharat के स्टैंड को सपोर्ट किया था। आज ईरान से भी Kashmir मामले पे सपोर्ट पाने में Pakistan नाकाम हो गया। Bharat के खिलाफ दुनिया में कोई मुस्लिम उम्मा नहीं है जो Bharat के खिलाफ कुछ बोले। Pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने दावा किया कि ईरान Kashmir पर Pakistan का साथ खड़ा है, लेकिन ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी ने साफ-साफ मना कर दिया कि हम Kashmir पे कुछ नहीं बोलेंगे। उल्टा Pakistan को बोला कि ईरान में जिहादी भेजना बंद करो। शहबाज शरीफ को Pakistan मीडिया खुद एक्सपोज कर रही है। आइए हम पूरी वीडियो देखते हैं। जय हिंद।
दोस्तों, Pakistan ने क्या कश्मीर और Bharat के ऊपर अपनी पॉलिसी चेंज कर दी है? ये ईरानी सदर Pakistan में आए हैं और ये कहा जा रहा है कि नॉर्मली Pakistan जो है वो डिस्कस करता है इस हवाले से जो Pakistan की जो स्टेटमेंट होती है वो शायद इस तरह नहीं कर रही। रिसेंटली अगर आपको याद हो तो सऊदी जो थे आए हुए थे फॉरेन मिनिस्टर, तो तब भी कहा जा रहा है कि कुछ डिस्कस इस तरह नहीं किया गया कश्मीर के हवाले से, और अभी भी जो है ये नहीं डिस्कस किया गया कश्मीर के हवाले से ईरानी जो लीडरशिप आई हुई है। सुनने में ये भी आया कि कि जी ये जो फ़लस्तीन के हवाले से थोड़ी बातें हुई हैं, लेकिन कोई लंबी चौड़ी कोई ऐसी बात कश्मीर पे नहीं डिस्कस हुई। Pakistan हाईलाइट करता रहता है कश्मीर को, क्योंकि अब होता ही है ना कि जहाँ पे इसराइल की बात आएगी या गज़ा की बात आएगी तो ये कैसे मुमकिन है कि Pakistan ना डिस्कस करे। सऊदीज़ भी अब वो नहीं रहे, सऊदीज़ भी ये समझते हैं कि Pakistan को थोड़ा मूव ऑन करना चाहिए, और वो मूव ऑन यही है कि आप इन चीज़ों से निकले, आप ये उन कॉन्फ्लिक्ट से निकलें जो जो आपको कुछ दे नहीं रहे। वो कहते हैं कि हमें ना मुश्किल में डालें और आप इंडिया से अपने ताल्लुकात ठीक करें, क्योंकि Pakistan के जितने भी दोस्त हैं, वो सऊदी अरब हो, वो ईरान हो, सारे के सारे एक ही चीज़ है कि उनके इंडिया से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। सो हमारे लिए कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करने जा रहा। सो हमें इन चीज़ों को महसूस करना है, करना पड़ेगा। आज यूरोपियन यूनियन जो है वो भी इंडियंस के लिए two year multi entry Schengen visa की पॉलिसी लेके बैठी हुई है। क्यों Pakistan के लिए ये पॉलिसीज मौजूद नहीं है? ये हमारी एक बड़ी कामयाबी है। ये डॉक्टर जयशंकर की जो इन्वेस्टमेंट थी ईरान के अंदर वो कारामद हो रही है। सो अगर ईरान नहीं डिस्कस कर रहा कश्मीर को तो मैं समझता हूँ इसमें कोई प्रॉब्लमेटिक चीज़ नहीं। क्या हमारी गलतियाँ, ये जो हमने कश्मीर को लेकर के इतना लंबा चौड़ा हमने टाइम ज़ाया किया कि जी ईरान इंडिया तो देखे ना, आज तमाम मिडल ईस्टर्न जो ममालिक हैं वो कश्मीर में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं।
तीन दिन का दौरा है उनका Pakistan का, और Pakistan को उनके तीन दिन के दौरे के चलते पाकिस्तानियों को दौरे आ रहे हैं। इनको आराम से बड़े, पाकिस्तानी कौम ऐसी है कि इसको बात बात पे दौरे आते हैं। अभी सऊदी अरब वाले आए थे, इनको बड़े सारे दौरे आए थे बीच में कि अब तो शहद की नहरें बहेंगी और दूध की नहरें, पता नहीं क्यों दूध और शहद का क्या कॉम्बिनेशन है, I don't know, I find it repulsive honestly. दूध और शहद का क्या कॉम्बिनेशन है यार, दूध और शहद की नहरें बहेंगी। अब इन्होंने बोला कि नहरें, तो कोई नहरें वहरें नहीं बनी, सऊदी भी रहे दो तीन दिन और सऊदी वापस चले गए। तो ये ईरान को पापा पापा कह के ईरान के पीछे पड़े हुए हैं। तो पाकिस्तानियों को यह कहना चाहता हूं कि बेटा जिनको तुम पापा कहते हो ना, वो हमें पापा कहते हैं, तो हम हुए तुम्हारे बड़े पापा।
समझे? Bharat हुआ तुम्हारा बड़ा पापा। तो उस चक्कर में कि इब्राहिम रियासी आ गया है, अपनी वाइफ के साथ आया है, तो वो अलग-अलग शहरों में जाएगा, लाहौर भी जाएगा, इधर भी जाएगा, उधर भी जाएगा, कराची भी जाएगा, हर जगह जाएगा, लेकिन वो इन्वेस्ट करेगा। ये अगर इन्वेस्ट करते हैं इसमें तो भाई पाकिस्तानी जाएंगे फंस बहुत बुरी तरीके से। ईरान पैसे डाल दे मोटे आठ दस अरब, मैं बता रहा हूं, ईरान डालेगा पैसे Pakistan के अंदर, छह महीने के अंदर Pakistan FATF की ब्लैक लिस्ट में चला जाएगा। मैं तो चाहता हूं, क्योंकि ईरान के कई सारे, ईरान के जितने भी ये आपके रिपब्लिकन गार्ड्स हैं और ये सब, इनमें कई लोगों को तो अमेरिका टेररिस्ट डिक्लेयर कर चुका है। They have been blacklisted, their weapons program is blacklisted. कितना सारा गड़बड़ है ईरान के अंदर, और ग्लोबली मैं बता रहा हूं, सिर्फ अमेरिका नहीं, ग्लोबली कितना सारा गड़बड़ है ईरान के साथ। ईरान का डिस्कशन होना है, आज ही पहुंचा, मैं आपको आज बता दूं, ईरान का डिस्कशन होना है इस चीज पे। इसको बड़े ब्यूटीफुली और बड़े डिप्लोमेटिकली आपके सामने रखा जाएगा। मैं अभी आपको बता रहा हूं, आप नोट कर लो, अगले दो तीन दिन में खबर आ जाएगी और बड़े ब्यूटीफुली आपको समझाया जाएगा पाकिस्तानी मीडिया कि इन लोगों ने हमारे बीच में गलतफहमी नहीं होनी चाहिए, हमारे बीच में भाईचारा होना चाहिए, ते अस्सी भी मुसलमान ते तुसी भी मुसलमान, ये डायलॉगबाजी होगी। इसके पीछे असल में बंद कमरे में जो जूते पड़े हैं शहबाज शरीफ को और आर्मी चीफ आसिम मुनीर को, वो है क्या बात।
जैसा कि आपने वीडियो में देखा, हर जगह Pakistan Kashmir और भीख मांगना शुरू कर देता है। एक Pakistan इनसे संभल नहीं रहा है। इब्राहिम रईसी Pakistan आए हुए हैं अपने इंटरेस्ट के लिए, Pakistan को डांट लगाने के लिए, क्योंकि ईरान और Pakistan में डील हुआ था कि ईरान से Pakistan तक गैस पाइपलाइन बिछेगी। ईरान ने तो अपना काम कर लिया, Pakistan पूरा पैसा खा के बैठा हुआ है, काम कुछ नहीं किया। लेकिन यहाँ भी इनको Kashmir का रोना रोना है। Pakistan दोनों तरफ से फंसा हुआ है। पाइपलाइन अगर बिछाता है तो अमेरिका इनको बर्बाद कर देगा, और अगर नहीं बिछाता है तो ईरान इनको नहीं छोड़ेगा। भगवान जाने भी Pakistan का डिसीजन कौन लेता है। दोनों ही डिसीजन में Pakistan को जूते पड़ना कंफर्म है। कुछ महीने में हो सकता है Pakistan FATF के ब्लैक लिस्ट में भी हो जाए। आपको इसके बारे में क्या कहना है आप नीचे कमेंट करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।